नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. अगर आपके पास दो बैंक account हैं और दोनों ही बैंक account में आपका एक ही mobile number लगा हुआ है तो दोनों बैंक account को आप एक ही phonepe के अंदर ऐड कर सकते हो, यानी लिंक कर सकते हो। लेकिन आपके दोनों अकाउंटों में अलग-अलग mobile number लगा हुआ है तो आप एक ही phonepe के अंदर दोनों ही बैंक account को लिंक नहीं कर सकते और आपको दो phonepe यूज़ करने होंगे। लेकिन साधारण तौर पर एक मोबाइल में एक ही phonepe आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन आज इस video में मैं बताऊंगा आपको कि आप एक ही फ़ोन में आप दो phonepe ऐप कैसे चला सकते हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी ही जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो चलिए, एक फ़ोन में दो phonepe account कैसे यूज करते हैं तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन कर लेनी है। तो मैं यहाँ मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेता हूँ। थोड़ा सा ऊपर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक सेटिंग नज़र आएगी। मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ ऐप मैनेजमेंट। आपको क्या करना है, ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में सबसे एंड में आपको एक सेटिंग नज़र आ रही है, ऐप क्लोनर। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये ऐप क्लोनर की सेटिंग अलग-अलग मोबाइलों में अलग-अलग जगह पर हो सकती है और कुछ मोबाइलों में ये सेटिंग डुअल ऐप के नाम से होती है। तो मैं यहाँ ऐप क्लोनर पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में आपके सामने कुछ ऐप की लिस्ट आ रही है साम नज़र में। तो ये ऐप वो हैं जिनका हम क्लोन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम phonepe का क्लोन यूज़ करेंगे तो उसके लिए हमें phonepe पर क्लिक कर देना है। और इसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है क्रिएट ऐप क्लोन, तो यहाँ पर इसको ऑन कर देना है। तो मैं यहाँ से ऑन कर देता हूँ। तो हमारा phonepe का क्लोन ऑन हो चुका है। अब हम जाते हैं अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर। यहाँ पर हम देखते हैं कि देखिए हमारी दो phonepe यहाँ पर ऐप आपको नज़र आ रहे हैं। मैं मार्क कर देता हूँ। ये देखिए, ये phonepe ऐप तो हमारा पहले वाला है और ये इसका क्लोन बन चुका है। तो यहाँ पर दो phonepe ऐप आपको नज़र आ रहे होंगे। तो एक phonepe ऐप तो मैं पहले से यूज कर रहा हूँ, मैं आपको दिखा दूँ। तो ये देखिए मेरा पहले से यूज है और दूसरा phonepe आप जो है नए mobile number के साथ में इसको रजिस्टर कर सकते हैं। देखिए ये phonepe आप नए mobile number से रजिस्टर कर सकते हैं। तो इस तरह आप एक ही फ़ोन में दो phonepe account आराम से चला सकते हो, दो बैंक account को आप आराम से मैनेज कर सकते हो। अगर video आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।